हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome to my channel Chatori Rajani. और आज मैं बना रही हूँ अपना नाश्ता। मैं बना रही हूँ कीनवा का सैलेड, जिसके साथ है बारबेक्यू पनीर। कीनवा एक सुपर फूड होता है, आजकल हर जगह बहुत इजीली मिल जाता है। सो मैंने यहाँ कीनवा मेजर करके ले लिया है और इसको अब आपको अच्छे से हाथों से मसल के धोना होता है, जैसे हम राइस धोते हैं, क्योंकि इसकी ऊपर की लेयर हटनी बहुत ज़रूरी है। सो जैसे ही चावल धोते हैं वैसे दो तीन पानी से धो के छन्नी में डाल लीजिए और सारा पानी निकाल लीजिए। पैन में मैंने किया घी को गरम। घी जैसे ही गरम मैं इसमें डाल दूंगी कीनवा। कीनवा को अच्छे से स्टर फ्राई कर लेंगे दो तीन मिनट। पानी डालेंगे, उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डालेंगे नमक और थोड़ी सी काली मिर्च फ्लेवर के लिए। वैसे जब ठंड में मैं बनाती हूँ ना, मैं पानी की जगह वेजिटेबल स्टॉक डालती हूँ, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है कीनवा का। अब यहाँ पे सैलेड बनने के लिए सब्जियाँ काट लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे हरी वाली शिमला मिर्च ली है, बहुत बारीक नहीं काट रहे हैं पर बहुत बड़े-बड़े चंक्स भी नहीं, इजीली जो खाए जाए। लाल पीली शिमला मिर्च भी आजकल इजीली मिल रही है, ये भी आप ले सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है रंग बिरंगा दिखने में भी और खाने में भी। सो जितने रंग होते हैं ना, उतना मज़ा आता है खाने का। सो ठीक जैसे हमने हरी वाली शिमला मिर्च काटी थी, उसी तरीके से हम लाल वाली भी काटेंगे। You know बहुत बड़ी नहीं, बहुत छोटी नहीं। आप इसमें और जो भी सब्जियां आपको पसंद हो ले सकते हो, जैसे लाल वाली पत्ता गोभी जो आती है वो ले सकते हैं आप, इसमें मटर भी डाल सकते हो। तो मेरे पास जो बेसिकली ईजीली अवेलेबल सब्ज़ी थी मैंने वो यूज़ की है। ये देखिए, अब ये पीली शिमला मिर्च है, मैं इसको भी बारीक काट रही हूँ। कीनवा ना बहुत इजी है, उसमें ऐसा कुछ बहुत टेस्ट नहीं होता है, पर जो आप उसमें टेस्ट डालेंगे ना वो आ जाता है। तो एक तरीके से मैं ऐसे बनाती हूँ सलाद। आप अगर चाहो तो आप इसमें बिल्कुल कच्ची सब्जियां डाल सकते हो, गाजर घस दी, प्याज डाल दिया, टमाटर डाल दिया, खीरा डाल दिया, नींबू नमक जैसे ना वो डाल के भी आप खा सकते हो। लेकिन खाइए ज़रूर क्योंकि ये सुपर फूड है। अब हम लोग यहाँ पे गाजर को घस रहे हैं। ये ना मेरे पास शकरकंद है, शकरकंद बेहद हेल्दी होती है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा टुकड़ा शकरकंद का लिया है और इसको ना मैं अच्छे से पील कर लूँगी। शकरकंद को आप चाहें तो उबाल के यूज़ कर सकते हैं, पर मैं ना इसे बेसिक सिंपल तरीके से ही यूज़ करूँगी। तो छोटे-छोटे टुकड़े मैंने काट लिए, बहुत छोटे नहीं बहुत बड़े नहीं, यही बोल रही है आज आपको लगेगा। और देखिए क्यूब्स में काटने से ना क्या होगा पता है, ये बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे इस साइज़ में जब आप कट करोगे। अगर बड़े-बड़े कट करोगे तो फिर इसे बहुत टाइम लगता है पकने के लिए। ये देखिए सारी सब्जियां हो गई है रेडी। इधर कीनवा को चेक कर लेते हैं, पानी सूख गया है और ये देखिए कीनवा अच्छे से फ्लफ़ी भी हो गया। इसको एक बर्तन में डाल के ना ठंडा कर लेना है, क्योंकि सैलड है, गरम-गरम कीनवा में तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो मैंने घी डाला पैन में और उसी में डाल दी शक्करकंद। अच्छे से इसे कुक होने दीजिए। पाँच मिनट के अंदर मेरी शक्करकंद जल्दी से पक भी गई। फिर सारी सब्जियां डाल के इनको भी हम हल्का सा टॉस कर लेंगे, बहुत ज़्यादा कुकिंग नहीं करेंगे। इनको ना at least thirty forty percent cook करेंगे ताकि वो क्रंचीनेस हो, तभी सैलड खाने में अच्छा लगता है। सब्जियां ना बहुत ज़्यादा ना पकाई जाए ना तो अच्छा होता है। अब इस टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और काली मिर्च। ठीक है, छोटे छोटे एक्सीडेंट होते रहते हैं किचन में। और थोड़ी सी काली मिर्च। आप है ना चाहें तो ऑलिव ऑयल और संतरे का रस ये सब भी डाल के ना बहुत बढ़िया सा सैलड बना सकते हैं, पर मैं आज बेसिक यही है। तो सब्जियां सारी मैंने जो है कीनवा में मिला दी और थोड़ी देर है ना मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी ठंडा होने के लिए। इसके साथ मैंने बनाया था कुकुम्बर का रायता। बहुत ही सिंपल और इजी रायता बनाया। तो ये देखिए, मैंने इस तरीके से ना खीरे को धो लिया था अच्छे से और फिर स्ट्रिप्स में कट करना शुरू कर लिया था। सारी स्ट्रिप्स मैंने एक बाउल में डाल दी है या प्लेट में, और फिर डाल देंगे उसके ऊपर फेंटा हुआ दही, नमक, थोड़ी सी काली मिर्ची और इसे कर लेना है बढ़िया से mix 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 and mix. ये देखिए रिबन्स बन गए हैं हमारे कुकुम्बर के। और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा धनिया और थोड़ी सी अनार। लुक देखिए कितना प्यारा आया। और यहाँ पे है पनीर, ये घर का बना हुआ पनीर है, आज थोड़ा सा पतला था। एनीवेज मैंने इसके चार टुकड़े काट लिए। आप जो भी शेप में चाहो ना उस शेप में कट कर सकते हैं। इन चार टुकड़ों को काट के मैंने इनको दोबारा हाफ कर लिया क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा थिक पनीर पसंद नहीं है। पर अगर आप ग्रिल कर रहे हैं मैं बोलूँगी थिक ही रखना, वरना ना इनको थोड़ा सा हार्ड होने का डर है। अब इस पनीर के ऊपर मैं लगा रही हूँ बारबेक्यू सॉस। बहुत सिंपल एंड ईजी, मार्केट में बहुत इजीली मिल जाती है, वेजिटेरियन है। आप इस बारबेक्यू सॉस को यूज़ कर सकते हैं। पहले तो मैं घर में ही बनाती थी बारबेक्यू सॉस, लेकिन एक पर्टिकुलर जो सॉस उसके लिए चाहिए ना वो अब मार्केट में आनी बंद हो गई है जिस ब्रांड की मैं लाती थी। तो अब मैंने बनाना छोड़ दिया क्योंकि वो फ्लेवर ही नहीं आता उस वाली ब्रांड की सॉस के बिना। तो यहाँ पे रेडीमेड बारबेक्यू सॉस मैं यूज़ कर रही हूँ। इस वाली सॉस में कैलोरीज भी बहुत कम है और इनको अच्छे से मैरिनेट करके आधे घंटे के लिए रख देना है। पनीर अच्छे से मैंने मैरिनेट कर दिया है और 15-20 मिनट के लिए छोड़ दिया है। अगर आपके पास टाइम हो तो जितनी देर मैरिनेट करेंगे उतना अच्छा फ्लेवर आएगा। यहाँ पे मैंने अपना ग्रिल तवा जो है गैस पे चढ़ा दिया है। ये कास्ट आयरन का है और इस पे मैं थोड़ा सा घी लगा रही हूँ ताकि पनीर है ना अच्छे से ग्रिल हो जाए, रोस्ट हो जाए और घी का फ्लेवर भी आए। घी को मैंने इस तरीके से स्प्रेड कर दिया है और ये जो पनीर है हम इसके ऊपर लगा देंगे ताकि बढ़िया से ग्रिल हो जाए, गर्म हो जाए और वो निशान आ जाए। बहुत क्यूट लगते हैं जब वैसे ग्रिल के निशान होते हैं। धीरे धीरे आप एक साइड से जब हो जाए तो उसको पलट के दूसरी साइड से भी कर लेना। और ऊपर से मैंने बारबेक्यू सॉस जो थोड़ा बचा था ब्रश की हेल्प से लगा दिया था। ये देखिए।
ग्रिल का निशान आना शुरू हो गया है ना, बढ़िया लग रहा है। तो बस इस तरीके से चारों पीसेस मैंने ग्रिल कर लिए। आप चाहें तो इनके पीसेस छोटे भी कर सकते हैं, आप चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं, चार की जगह आठ पीस, जैसे आपको पसंद हो। There is no such rule, मेरी कुकिंग में तो एटलीस्ट ऐसा कोई रूल नहीं है कि ऐसे ही करना है या वैसे ही करना है। बस पनीर बढ़िया से ग्रिल हो गए, इनको निकाल लेते हैं हम प्लेट में और करेंगे सर्व करने की तैयारी। तो सबसे पहले प्लेट में मैंने डाला अपना कीनवा सैलेड, ठंडा ठंडा कुकुम्बर रायता और गर्मा गर्म ग्रिल्ड पनीर। कैसा लग रहा है? मुझे तो बेहद अच्छा लग रहा है। और ये देखिए सुपर यम्मी, ये देखिए रिबन्स आते हैं ना कुकुम्बर के, देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं और आजकल बहुत ट्रेंडिंग है। हम्म, मेरे मुंह में तो पानी आ गया, आपके आया कि नहीं? <laughs> तो आप लोग अगर इसे ट्राई करेंगे तो मुझे ज़रूर बताना। कीनवा नहीं है तो कोई बात नहीं, पनीर और खीरे का रायता तो इस स्टाइल में ट्राई करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। मुझे तो बहुत यम्मी लगा और मज़ा आ गया।